जानिये, जब संजे दत नशे में हुआ करते थे, तब क्या किया करते थे अपने परिवार के साथ? No.1 संजे को कोकीन और हिरोईन की आधत कॉलेज के समय से ही पढ़ गई थी. उनके कुछ ऐसे दोस्त बने जसके कारण संजु हैवी ड्रग्स लेने लगे थे. संजे ने एक इंटर्व्यू में बताया कि उन्हें अपने उपर कोई confidence ही नहीं होता था, और वो यहां तक की लड़कियों से भी बात नहीं कर पाते थे. तो कॉलेज में उनके दोस्तों ने कहा कि तुमें काम करो, ड्रग्स लिया करो, तुम ये सब बाते भूल जाओगे और आसानी से किसी भी लड़की से बात कर लोगे. बस, इसी से influence होकर संजू ड्रग्स करने लगे, और थोड़े ही वक्त में ड्रग्स के addict बन चुके थे, वो भी बड़े वाले. जब संजे नर्गिस के इलाज के लिए निवाक पहुँचे, तो निवाक में ड्रग्स बैड कुशन के नीचे चुपाया करते थे, और सुनील दत को ये बात होटल के हाउस कीपिंग से पता चली, तो जब संजे वापस अपने रूम में आए, तो उन्हें अपने ड्रग्स नहीं मिले, फिर उन्हें पता चला कि वो ड्रग्स उनके पिता के हाथ में लग गए हैं, पर फिर भी संजुर रुके नहीं और नशे के लिए वो सुनील दत से लड़ पड़े, ये पहला वाक्या था जब सुनील को पता चला कि संजे यानि कि संजे दत ड्रग्स करते हैं, तो उन्होंने सोचा कि ऐसे वक्त पर ड्रग्स छोड़ देना चाहिए, फिर संजे ने काफी समय तक ड्रग्स नहीं लिया, पर उनकी ड्रग एडिक्शन इतनी जाधा थी कि संजे बिना ड्रग्स के बीमार पड़ गए और वाइडरल सिम्टम्स उनसे सहन नहीं हो पाए, त तो संजु ने नियॉक जाने से पहले अपने शूज में ड्रग्स को छुपा लिया, उन दिनों एयरपोर्ट पर चेकिंग नहीं की जाती थी, इसी वज़े से वो बच गए, संजु का कहना है कि ड्रग्स इंसान से कुछ भी करवा सकता है, मुझे अपनी परवाह तो थी नह को संजय की ड्रग्स एडिक्शन के बारे में पता लग गया था, अब इस बात का उनके करियर पर एफेक्ट पड़ा ही, साथी साथ उनकी फैमली को भी काफी एंबरस्मेंट झेलनी पड़ी, प्रिया दत ने एक इंटर्वियू में बताया कि उन दिनों भाया की बहुत सारी फिल्में रिलीज होई थी, हर फिल्म में साफ दिखाई देता था कि वो नशे में है, मुझे कॉलेज के कई स्टूडेंट्स चर्सी की बहन कहकर एंबरस किया करते थे, इनी सब चीजों के चलते संजू के पापा यानि कि सुनील दत ने फिल्म प्रोड्यूस को बताना शु ध्यान से कास्ट करें नमबर फाइव ड्रक्स की वज़े से ही संजय सेट्स पर हमेशा लेट आते थे, और कई बार उनकी वज़े से शूट कैंसल करना पड़ता था प्रोड्यूसर संजू से परिशान थे, तो इसलिए प्रोड्यूसर ने संजू को सेट पर ही ड्रक्स देना शुरू कर दिया क्योंकि प्रोड्यूसर नहीं चाहते थे कि उनकी फिल्में और डिले हो इसलिए उस संजू को ड्रग्स लाके दे देते थे जिसे उनकी फिल्मों की शूटिंग समय पर हो जाती थी पर संजू की ड्रग्स की लत अब और बिगड़ चुकी थी संजू हर फिल्म में नशे में हुआ करते थे और ये बात उन्होंने खुद भी कनफेस की थी नर्ग्स के डेत के बाद संजू के ड्रग्स प्रॉब्लम्स का पूरी फैमिली को पता चल चुका था संजू का बिहेवियर भी बदल चुका था क्योंकि अब उनके पास अपनी ड्रग्स की लत को छुपाने का कोई रीजन ही नहीं था तो एक दिन गुस्से में आकर उनकी बहन नम्रता ने उनसे कह दिया कि भाई तुम ड्रग्स करना कब छोड़ोगे अब मा भी अमारे बीच में नहीं रहती तुम्हें थोड़ी सी शरम आनी चाहिए संजु को भी गुस्सा आ गया और उन्होंने नम्रता को धक्का दे दिया जिससे उन्हें चोट लग गई और उनका पैर भी फ्रैक्चर हो गया नम्रता का कहना है कि ये वो दौर था जब संजु अपने वस्ट बिहेवियर में थे प्रिया और मैं उनसे हमेशा डरा करते थे क्योंकि पता नहीं था कि संजु कब और किस बात पर कैसे रियक्ट कर दें नम्रता सेवन 1980 का दौर संजे के अडिक्शन का सबसे खराब दौर था उन्होंने अपनी मा को भी खो दिया था उनके फिल्म बॉक्स ओफिस पर फ्लॉप हो रही थी और 1982 में संजे और टीना का ब्रेक अप भी हो गया था इसी दोरान संजे एक दिन घर पर अकेले थे और बहुत नशे में थे तो उन्होंने अपने घर पर पड़ी राइफल के शौट फायर करने शुरू कर दिये उनके नेबर ने पूरा इंसिडेंट देखने के बाद पुलिस में कम्प्लेंट कर दी और ये पहली बार हुआ था कि संजे तत को अरेस्ट किया गया पर अगले ही दिन उन्हें बेल मिल गई उस वक्त संजे ने अपने डिफेंस में ये कहा कि उनसे गलती से शौट फायर हो गए पर कई सालों बाद जब संजे ड्रक्स छोड़ चुके थे तो फिर उन्होंने कनफेस किया कि उस रात वो बहुत ज़ादा गुस्से में थे और उनका ब्रेक अप उनसे सहा नहीं जा रहा था इसलिए नशे में धुत होकर मैंने अपने घर पर ही गोलियां चलाना शुरू कर दी थी संजु जब भी घर में ड्रक्स करते थे तो हमेशा अपने आपको रूम में लौक कर लेते थे एक दिन जब संजु सोकर उठे तो उन्हें बहुत भूक लग रही थी और उन्होंने अपने नौकर को बुलाया तो वो उन्हें देखकर रोने लगा संजु ने जब पूछा कि क्या हुआ तो उसने बताया कि बाबा आप दो दिन के बाद सोकर उठ रहे हैं संजु को ये बात एकदम से हिट कर गई और उन्होंने अपने आपको शीशे में जाकर देखा और उन्हें लगा कि मुझे ये क्या हो गया है? मैं इतना ड्रक्स पे कैसे डिपेंडेंट हो गया? संजु ने उसी मुवमेंट में मन बना लिया कि अब वो ड्रक्स को छोड़ देंगे और रिहेब सेंटर जॉइन करेंगे इसी चीज के लिए संजु सुनील के पास गए और उन्होंने अपने बिहेवियर के लिए माफी मांगी और कहा कि डैड मुझे मदद की ज़ुरत है मैं ड्रक्स छोड़ना चाहता हूँ अगर आपने कुछ नहीं किया तो मैं जल्द ही मर जाओंगा जब सुनील संजे को अमेरिका के रिहाब सेंटर में ले गए एडमिट कराने के लिए तो एडमिट होने से पहले संजे को कुछ मेडिकल फॉर्म भरने थी जहां उन्हें टिक करना था कि उन्होंने आज तक कौन कौन से ड्रक्स को यूज किया है तो संजे ने धड़ा धड़ करके हर एक ड्रक्स के सामने टिक कर दिया डॉक्टर ने जब संजे दत का फॉर्म देखा तो उन्होंने पूछा कि क्या बात कर रहे हो तुमने सच में इतने सारे ड्रक्स लिये हैं तो संजे ने कहा मैडिसन्स, नीडल्स, स्मोकिंग मैंने हर तरह के ड्रक्स लिये हैं डॉक्टर ये सुनकर हैरान रह गए और उन्होंने सुनीव दत को बताया कि इतने तरह के ड्रक्स करने के बाद किसी का बचना मुश्किल होता है ये आपके हैवी इंडियन फूट्स की बदौलत ही है कि इतने ड्रक्स करने के बाद भी संजे आज जिन्दा है फिल्म सडक में महरानी का जो करेक्टर है वो संजे की रियल लाइफ इंसिडेंट से इंस्पायर है संजे अपनी ड्रक्स की सप्लाई लेने मुंबई की चौल में जाया करते थे और वहाँ एक सप्लाईर ट्रांसजेंडर था तो संजे ने ये किस्सा महेश भट को सुनाया जिससे इंस्पायर होकर फिल्म का विलन कैरेक्टर महरानी स्कृप्ट में एड़ किया गया सड़क बॉक्स ओफिस पर हिट रही और महरानी के कैरेक्टर को भी बहुत लोगों ने अप्रिशियेट किया क्योंकि उस टाइम की फिल्मों के लिए ये कैरेक्टर बहुत अलग था जब संजे रिहेब सेंटर में थे तो उनकी दोस्ती एक बिजनसमैन से हो गई और संजे ने उनके साथ बिजनस करने का प्लान शुरू किया था संजे ने मन बना लिया था कि ड्रग्स चुड़ने के बाद वो इंडिया वापस नहीं जाएंगे और अपने दोस्त के साथ टेकसस में ही एक फार्मिंग का बिजनस करेंगे पर सुनील ने संजु से रिक्विस्ट की कि तुम्हें एक बार इंडिया वापस आकर दोबारा से फिल्मों में ट्राइ करना चाहिए तो संजे पिता की बात नहीं डाल पाए और वापस इंडिया आकर फिल्म्स करने लगे बीस साल बाद संजु की मुलकात दोबारा उसी दोस्त से हुई तो उस दोस्त ने संजु को बताया कि आज वही कमपनी पांच सो मिलियन डॉलर की वैल्यू रखती है जिसके एक टाइम संजय पार्टनर बनने वाले थे संजु भी ये अमाउंट सुनकर हैरान रह गए पर तब तक संजु बॉलिवुड में एक सुपर स्टार बन चुके थे संजु का कहना है कि दिया इस नो बेटर हाई देन लाइफ उन्हें अपनी जिन्दगी और फैमिली सबसे ज़ादा प्यारी है इसी बात का रियलाइजेशन उन्हें ड्रग्स चूड़ने के बाद हुआ और वो आज भी यंग्स्टरस को यही एडवाइस करते हैं कि जो गलती मैंने की है वो तुम मत करना ड्रग्स आपको कुछ पल के लिए खुशी दे सकता है पर साथ ही साथ आपकी और आपके चाहने वालों के जिन्दगी खराब कर देता है दोस्तों आपको ये वीडियो कैसी लगी नीचे हमें लाइक्स और कॉमेंट्स करके ज़रूर बताइए और ऐसे ही और भी इंट्रेस्टिंग वीडियो के लिए देखते रहिए फिल्मी टॉक हर उस चीज के लिए जो आप जानना चाहते हैं